स्वागत है आपका Trade Twist चैनल दोस्तों। आज के इस वीडियो में आप देखोगे लाइव ट्रेड। अगर आपने मैंने कल बताई हुई bank nifty की जो स्ट्रैटेजी है अगर ट्राई नहीं की होगी दोस्तों, तो यहाँ पे आप देखिए लाइव ट्रेड मैं आपको दिखाने वाला हूँ। देखिए कैसे मैं ऑर्डर प्लेस करता हूँ, कैसे इंडिकेटर्स मैंने सेटअप लगाया है दोस्तों, और कैसे राइट मोमेंट पे मैं एंट्री लेता हूँ और एग्जिट भी लेता हूँ दोस्तों। तो वीडियो पूरा देखिए। ये स्पेशली दोस्तों उन सब्सक्राइबर्स के लिए वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया है जिन्होंने मुझे बोला है कि हमें इस जो स्ट्रैटेजी है इस पे लाइव ट्रेड से देखने हैं। तो देखिए दोस्तों, देखने के बाद इंजॉय कीजिए वीडियो, प्रॉफिट को देखिए और आप अभी ऐसे ही प्रॉफिट करो, ऐसी मेरी इच्छा है दोस्तों। तो आग दोस्तों अगर आप शुरुआत करने वाले हो intraday strategy में तो दोस्तों एक लॉट से शुरुआत कीजिए। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमने जो इंडिकेटर्स लगाए हैं जो है मूविंग एवरेज का इंडिकेटर है, उसके नीचे है दोस्तों आरएसआई और उसके नीचे है वॉल्यूम। ये तीन सबसे इम्पोर्टेंट और आसान इंडिकेटर्स के ट्रेड पे दोस्तों हम लोग अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं दोस्तों। तो मैं आपको आज एक ट्रेड लेके दिखाऊंगा दोस्तों लाइव मार्केट में कैसे आपको स्कैल्पिंग करके प्रॉफिट कमाना है, और जैसे ही आपको वहाँ पे 20-25 पॉइंट 30 पॉइंट मिल जाते हैं एग्जिट लेना है। और एक मोमेंटम आता है दोस्तों bank nifty में, वो मोमेंटम हमें पकड़ना है। और मोमेंटम पकड़ने के बाद दोस्तों जितना भी प्रॉफिट, अगर आप ज़्यादा लॉट लोगे स्कैल्पिंग में क्या होता है दोस्तों, ज़्यादा लॉट जो लेते हैं उन्हें ज़्यादा प्रॉफिट होता है, जो कम लॉट में शुरुआत करते हैं उन्हें शुरुआत में कम प्रॉफिट होता है, लेकिन प्रॉफिट होता ज़रूर है दोस्तों। मेन चीज़ क्या है, हमें प्रॉफिट होना, लॉस से हम लोग दूर रहे दोस्तों। प्रॉफिट छोटा छोटा हज़ार दो सौ हज़ार पाँच सौ ऐसा कमा के दोस्तों हम लोग क्या कर सकते हैं, कैपिटल इकट्ठा कर सकते हैं। रिस्क लेना है तो एक ही बार लेंगे दोस्तों, लेकिन प्रॉफिट जो है हम महीने भर निकालेंगे दोस्तों, उसको इवेल्युएट करेंगे कि, कि कहाँ पे हमें गलती कर रहे दोस्तों। अगर हम लोग प्रॉफिट कर रहे दोस्तों हज़ार दो सौ दिन का, तो डेफिनेटली हम लोग मंथ के एंड में कम से कम बीस से पच्चीस हज़ार जो हमारी एक मंथली इनकम होती है वो हम लोग जनरेट कर सकेंगे शेयर मार्केट से दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, आप देख सकते हो मूविंग एवरेज के ऊपर है जो है bank nifty का जो फ्यूचर है वो ट्रेड कर रहा है। तो आपको वापस से मैं बताता हूँ, ये जो वॉल्यूम का चार्ट है दोस्तों, ये आपको किसी इंडाइसिस में या किसी कॉल या पुट ऑप्शन में दिखेगा नहीं, ये सिर्फ आपको दिखेगा फ्यूचर में दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हो bank nifty का जो फ्यूचर है वो ट्रेड कर रहा है मूविंग एवरेज जो तेरह का है उसके ऊपर कर रहा है। तो हम लोग यहाँ पे वेट करेंगे एंट्री बनाने के लिए, हमें टाइम चाहिए दोस्तों यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए मैं अभी बाई कर रहा हूँ एक कॉल ऑप्शन, क्योंकि देखिए ऊपर के साइड यहाँ पे जो है कैंडल बनी है। साथ में दोस्तों आप देख सकते हो नीचे वॉल्यूम भी है फोर्टी थाउजेंड के ऊपर है और जो आर एस आई है वो भी सेम ओवरबॉट लेवल में है। लेकिन हम लोग यहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं रुके, यहाँ पे क्रॉस ओवर होता है दोस्तों, हम लोग वहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे पोजीशन बनाने के लिए रेडी है। जैसे ही यहाँ पे मोमेंटम आ जाएगा ये कैंडल मतलब ये वॉल्यूम में, तो मैं क्या करूँगा, बाय करूँगा। तो मुझे लगता है ये जो नीचे वॉल्यूम की कैंडल बनने वाली है ये फोर्टी थाउजेंड के ऊपर ही बनने वाली है। तो मैंने ऑर्डर डाली है, लेकिन दोस्तों वो लिमिट ऑर्डर डाली। तो क्या हो गया दोस्तों, मेरा जो है जो ट्रेड वहाँ पे सक्सेसफुल नहीं हुआ। मुझे अभी यहाँ पे मॉडिफाई करके दोस्तों कैंसिल करना पड़ेगा, नहीं तो मुझे नया ऑर्डर डालना पड़ेगा। और नया ऑर्डर डालने के लिए वापस मैं जाऊँगा, पहले फ्यूचर्स देखूंगा कि क्या मोमेंटम है। अगर यहाँ पे रियल में अगर मोमेंटम आने वाला है तो मैं वहाँ पे बाय करूँगा दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए मैं वापस से यहाँ पे बाय करने का ट्राई करूँगा दो लॉट के साथ, और यहाँ पे वापस मैंने मार्केट डाल दिया है। अगर मैं यहाँ पे दो मतलब एक दो सेकंड्स पहले अगर ट्राई करता बाय करने का तो मुझे 197 के आसपास वो मिल जाता, लेकिन थोड़ा डिले हो गया मैं दोस्तों मेरे से यहाँ पे। और अब तक मैं यहाँ पे एग्जिट भी ले चुका होता, क्योंकि मेरे पे अराउंड 25-30 पॉइंट ईजिली मिल जाते। लेकिन अभी यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, अगर इसको ऊपर जाना है, bank nifty को अगर ऊपर जाना है तो यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रगल होने वाला है। स्ट्रगल मतलब क्या, ये 20-30 पॉइंट नीचे भी आ सकता है जहाँ पे हमने ट्राई किया था बाय करने का। तो यहाँ पे देखिए जो सिनारियो है सेम इसमें है दोस्तों, हमने ना प्रॉफिट में है ना लॉस में है, सेम प्राइस पे चल रहा है दोस्तों। और यहाँ पे ये माइट भी 30 पॉइंट नीचे भी जा सकता है, लेकिन मैंने यहाँ पे जो है मेरे माइंड में स्टॉप लॉस और टारगेट लग के रखा है जो कि होने वाला है 50 पॉइंट्स के आसपास। और मैं स्कैल्पिंग करके अगर मुझे वहाँ पे थाउजेंड प्रॉफिट दिख जाता है तो मैं एग्जिट लूँगा। लेकिन मैं वेट क्यों कर रहा हूँ, मैं इतना कॉन्फिडेंस क्यों हूँ दोस्तों, क्योंकि देखिए जो ट्रेड हो रही है bank nifty फ्यूचर में वो हो रही है अबाव ईएमआई के ऊपर, ठीक है। आरएसआई भी सेम लाइन पे है और नीचे जो है वो वॉल्यूम बढ़ते जा रहा है, ठीक है। फोर्टी थाउजेंड के ऊपर वॉल्यूम हमें बढ़ते जा रहा दिख रहा है। यहाँ पे देखिए थोड़ा रिट्रेसमेंट हो रहा है, हमें यहाँ पे जो है थाउजेंड रुपीज़ के आसपास लॉस हो रहा है। लेकिन हम लोग वहाँ पे एग्जिट नहीं लेंगे क्योंकि दोस्तों ये थोड़ी रिट्रेसमेंट आती है। अगर नॉर्मल कोई अगर ट्रेडर होता वो एग्जिट मार लेता, मैं आपको गारंटी बताता हूँ। वहाँ पे अरे हज़ार रुपये का नुकसान हो गया, मैं एग्जिट ले रहा हूँ। तो आपको डरना नहीं दोस्तों। देखिए प्रॉफिट एंड लॉस जो है वो चलते रहता है। ये शेयर मार्केट का एक बोलता है ना एक अंग है जो एक दिन आपको प्रॉफिट होगा या एक दिन आपको लॉस होगा। तो इससे हमें डरना नहीं है, हमें हमारे फोकस पे बने रहना है। भले ही दोस्तों हमें यहाँ पे कितना भी डर लगे क्या करे, लेकिन हमने जो यहाँ पे सीखा है अगर हम लोग इसे सही तरीके से इस्तेमाल नहीं करेंगे तो हमें शेयर मार्केट से निकल जाना चाहिए दोस्तों। हम कभी भी ज़िंदगी में यहाँ पे प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। तो हमें क्या करना है दोस्तों, माइंड में हमें रखा है 50 पॉइंट्स तक हम लोग स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं और मैक्सिमम दोस्तों 20 25 30 पॉइंट तक हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रॉफिट को खींच सकते हैं। क्योंकि देखो ऑप्शन trading में कभी भी कुछ भी हो सकता है, ये आपने देखा होगा। तो इस बेटर दोस्तों अगर हमारे वहाँ पे हमारा प्रॉफिट जो है वो निकल रहा है दोस्तों 700 800 900 हज़ार, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हज़ार हज़ार रुपया दो डेली कमाना है और हमें हमारा कैपिटल बनाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो मेरी बाइंग प्राइस थी 217 उसके नज़दीक ही आ गया है ये ट्रेड, ठीक है। फिर भी मैं यहाँ पे एग्जिट नहीं लूँगा, मैं यहाँ पे इस ट्रेड में बने रहूँगा और मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों कैसे आपको ट्रेड करना है, कैसे आपको पेशेंस लेवल रखना है। प्रॉफिट कमाना हर कोई चीज़ की, हर किसी की बात की बात नहीं होती दोस्तों। कोई कोई लोग डर के यहाँ पे अपनी पोजीशन है वो स्क्वेयर ऑफ करते हैं, ठीक है। ऐसे भी अभी लग रहा है प्रॉफिट में आएगा ना प्रॉफिट ना लॉस मैं भेज दूंगा, नहीं दोस्तों, आप अपने स्ट्रैटेजी पे बने रहिए और देखिए आपको रिजल्ट्स मिलता है नहीं मिलता है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों डरना मतलब वहाँ पे आपको एग्जिट लेना, यही बात सिंपल बात है। देखिए मैं यहाँ पे अभी जो है टारगेट के हिसाब से देखो 230 235 के आसपास यहाँ पे मैं एग्जिट लेना ट्राई करूँगा। अगर 235 भी यहाँ पे मुझे मिल जाता है तो मैं एग्जिट ले लूँगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे ऑर्डर डाल दी है और यहाँ पे वो स्ट्रगल हो रहा है सेम लेवल पे, 231 के आसपास जा रहा है, 232 हो रहा है। तो एग्जिट की ऑर्डर तो हमने डाल दी है। अगर आपको नहीं लगता कि ये वहाँ तक वापस टच हो जाएगा तो आप वहाँ पे अपनी जो ऑर्डर है वो मॉडिफाई कर सकते हैं। आपके पास ऑप्शन है दोस्तों, मॉडिफाई करने में कितना टाइम लगता है दोस्तों, एक या दो सेकेंड्स सिर्फ आपको वहाँ पे लिमिट के यहाँ पे मार्केट डालनी है और ऑर्डर वहाँ पे प्लेस करना है। तो देखिए अभी भी फ़िलहाल जिस प्राइस पे हमने वहाँ पे सेलिंग प्राइस लगाई थी 235, वहाँ से थोड़ा रिट्रेसमेंट आ गया। और मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि यहाँ पे जो है मेरा टारगेट जो है ये हिट हो भी गया। अभी ये और भागेगा दोस्तों, अभी ये और भागेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो 238, 239, 246, 249। तो दोस्तों यहाँ पे पेशेंस लेवल जो होते हैं हमारे टेस्ट होते हैं। 249 तक यहाँ पे आपने देखा 250 तक गया था। तो पेशेंस लेवल जो होते हैं दोस्तों यहाँ पे हमारे टेस्ट होते हैं ऑप्शन trading में। तो यहाँ से मैक्स टू मैक्स अभी आप देख सकते हो 255 तक भी जा सकता है। तो हमारा लॉस होता है दोस्तों, जितने जल्दी हम लोग वहाँ पे एग्जिट ले लोगे, प्रॉफिट तो दोस्तों हमें चाहिए चाहिए, लेकिन साथ में आपको पेशेंस के साथ ट्रेड करना है। पेशेंस अगर आपके वहाँ पे नहीं है तो आप bank nifty या ऑप्शन में ट्रेड मत कीजिए। आप यहाँ पे 255 हो चुका था दोस्तों। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, साथ में दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू दोस्तों।